नमस्ते कच्छा च्छे फुस्तक कीट प्रशंख्या 106 हिंदी साहित 6 के लिए है हमारे पढ़ने का डंग ऐसा होना चाहिए हम विशे को रटने के बजाए वास्त्विक ज्यानार्जन के लिए अपनी बुद्धि और विवेक को या थोचित उप्योग करें बहुत दिख च्छमता की विकास के लिए पढ़ने के साथ साथ खेलना कूदना भी बहुत आवश्यक है पात्र परचय लता सुलेखा कुसुम निर्मला मालती मुखद्यापिका पहला द्रस मंच पर कन्या पाट साला का द्रस से देरे देरे लड़कियों का सोर बढ़ता है बाहर छोटा परदा पड़ा है एक और से दो तीन लड़कियां तेजी मंच पर आती है कुसुम अरे मालती तुम इतनी तेजी से कहां भागी जा रही हो मालती सुना नहीं गंटी बच्चु की एक अच्छा में जा रही हो लता तुम न जाने कहां रहती हो कुछ पता भी है आज क्या हो रहा है कुसुम ये क्या जाने बेचारी इसे पढ़ने से भी अवकास मिले हस पढ़ती है लता ये भी उसी के समान है कुसुम अजी उसकी सहली मालती क्रोट से कुछ बताओगी भी या यूँ ही हसी उड़ाती रहोगी लता ओहो ओहो मेरी रानी क्रोट करना भी जानती हो मालती बई मैं चली मैं तुमारी तरह हसी में जाक में समय खोना नहीं जानती मुझे काम करना है परिच्छ सिर पर आ रही है कुसुम जी हाँ जैसे परिच्छ आप ही को देनी है मालती जी कुरोद न करिए आईए हमारे साथ चलिए मालती पर कहां कुछ बताओगी भी कुसुम हाल में मालती वहां क्या आए लता चलो तो पता लगा जाएगा हाँ तुमारी कुछ कहानी हो तो हमें दोस देना प्रश शंख्या च्छय और साथ में 106-107 में प्रशन इस प्रकार है ये कौन सा दृस्य है प्रश नमबर दो है पाठ का नाम क्या है प्रश नमबर तीन पात्र पच्चे में कितने लोग है प्रश नमबर चार घंटी बजने पर कौन जा रही है प्रश नमबर पाँच इसे पढ़ने से भी अवकास मिले ये किसने किसके लिए कहा है प्रश नमबर चार घंटी बजने पर कौन जा रही है प्रश नमबर पाँच इसे पढ़ने से भी अवकास मिले ये किसने किसके लिए कहा है प्रश नमबर चार मेरी रानी क्रोध करना भी जानती है ये किस ने किस के लिए कहा ये विद्धार्ती प्रिश्णुत्तर लिखेंगे पार्ट पर अधारित है प्रसंख्या एक सो आठ मालती अच्छा भाई चलो तुमारी जैसी इच्छा कोसुम हाँ अब ठीक ठीक बात कही आओ जल्दी करें मुकदमा शुरू होने वाला है मालती मुकदमा कैसा मालती तुम निर्मला को जानती हो मालती निर्मला जो छटी कच्छा में पढ़ती है लता हाँ वही निर्मला उपनाम तोती उपनाम भीम सेनी मालती हसकर भई तोती नाम का तो मुझे भी पता था पर ये भीम सेनी क्या है लता ये भीम सेनी से बना है पर अब चुप इधर आ जाओ लगबक सारा स्कूल यहां जमा हो रहा है छोटा परदा आटता है बहुत सी लड़कियां बैठी दिखाई देती है एक और मेज के पास कई कुर्शियां है उन पर मुख अद्यापका तता दूसरी अद्यापका हैं बैठी है सोर बढ़ता है अद्यापका मेज पर रूल बजाती है वे तीनों एक और बैठ जाती मुका द्यापिका, सांत हो जाओ, क्या करते हो, बैटना सेखो, यह आवाज सुनते ही, वहाँ सांती चाज आते है मुका द्यापिका, हाँ, अब आपका यह कुमारी सुलेखा, सुलेखा, जी, मुझे आपसे इस लड़की के बारे में निवेदन करना है मुका द्यापिका, इसका ग्या नाम है, सुलेखा, जी, इसके माता पिता ने, इसका नाम निर्मला रखा है वैसे इसे भीम सेनी और तोती भी कहते हैं, हाँ सी उड़ाती है मुका द्यापिका, सान्थ, मैं समझी नहीं, भीम सेनी क्या नाम है पेज 108 पर विद्यार्थी चार प्रिश्णों तरस्वेम बनाएंगे और लिखेंगे भी